Hello everyone, welcome to our YouTube channel mindwave classes. इस video में रेलवे एग्जाम में पूछे गए Type-5, 6 एवं 7 के सभी क्वेश्चंस कवर करेंगे और इसके ऑल चैप्टर आपको चैनल के प्लेलिस्ट पर मिल जाएंगे, प्लेलिस्ट बना हुआ है। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 80 देखिएगा, Type-5 का 1/2 plus 1/6 plus 1/12 plus dash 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 1/n into n plus 1 का योग निम्नलिखित में से किसके बराबर होगा। ऐसी सीरीज यहाँ पर देखिएगा कि 1 से शुरू होकर के 2 पे समाप्त, 1 दूनी 2, फिर 6 को लिख सकते हैं 2 3 6, 2 से शुरू 3 पर समाप्त, फिर 12 को लिखेंगे 3 से शुरू 4 पर समाप्त, 3 चौक 12, और यहाँ पर ये देखिए n से शुरू होकर के n into N plus समाप्त, n plus 1 पर समाप्त। तो इस तरह की सीरीज में हमेशा याद रखिएगा फार्मूला होता है 1 upon first term minus 1 upon last term. तो यहाँ पर फार्मूला होगा 1 अपान 1, फर्स्ट टर्म 1 है, माइनस 1 अपान लास्ट टर्म देखिए है n plus 1, तो यहाँ पर लिखेंगे n plus 1। इसी फार्मूले में रख करके इसको जोड़ लेंगे। देखिए इसका वैल्यू आएगी n plus 1 का 1 से जब गुणा करेंगे तो n plus 1, फिर माइनस 1 का 1 से गुणा करेंगे तो माइनस 1, और बटे में आपस में इसका गुणा कर लेंगे तो n plus 1 का 1 से गुणा करेंगे n plus 1 होगा। अब देखिएगा माइनस 1 प्लस 1 ये कैंसिल आउट हो जाएगा, तो n अपान n plus 1 इसका वैल्यू बचेगी n अपान n plus 1, जो कि ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है। तो जोड़ने पर वैल्यू आएगी n अपान n plus 1। ये एक फार्मूला होगा, इसमें फार्मूले के थ्रू इसको सॉल्व करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 81, देखिए सेम क्वेश्चन है, 1 अपान 1 इंटू 4, मतलब 1 से शुरू 4 पर समाप्त, 1 गुणे 4 यहाँ पर लिखा हुआ है, फिर प्लस 1 अपान 4 इंटू 7, 4 से शुरू 7 पर समाप्त है। यहाँ पर देखिएगा ये यहाँ पर आप देख सकते हैं 1 चौको 4, फिर 4 इंटू 7, फिर 7 इंटू 10, फिर इसी तरह आगे बढ़ता गया 47 इंटू 50। अंतर यहाँ 3 3 का है सभी में, देखिए समान अंतर चल रहा है, 7 3 10, 47 3 50। तो इसका फार्मूला होता है ऊपर से एक कॉमन है क्योंकि सब में एक है, तो देखिए ऊपर से एक कॉमन लेंगे ना, नीचे 3 का अंतर चल रहा है तो 3 कॉमन हो जाएगा। फिर इसके बाद ब्रैकेट में लिखेंगे 1 upon first term minus 1 upon last term, ये एक फार्मूला होता है। 1 अपान फर्स्ट टर्म है 1 और माइनस 1 अपान लास्ट टर्म है 50, 50। बस इसी को सॉल्व कर लेना है। तो देखिए 1 अपान 3 रहेगा बाहर, ब्रैकेट के अंदर देखिए 50 का 1 से गुणा करेंगे तो यहाँ पर तो 50 ही आएगा, फिर माइनस लगा है यहाँ पर बीच में तो यहाँ माइनस लगाएंगे, 1 गुणे 1 करेंगे तो यहाँ 1 वैल्यू आएगी, फिर बटे 50 एकम 50, नीचे आपस में गुणा कर लेंगे तो यहाँ पर देखिए वैल्यू आ जाएगी यहाँ पर 1/3 इंटू 50 में जब 1 घटाएंगे तो 49 और बटे हो जाएगा यहाँ पर 50। आपस में जब गुणा करेंगे तो यहीं पर ये वैल्यू प्राप्त हो जाएगी 49 एकम 49, ऊपर तो 49 ही रहेगा, नीचे 50 इंटू 3 करेंगे तो 150 हो गए, 50 3 150, तो 49/150 इसका आंसर होगा। इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 82 है, निम्न में से किस भिन्न को और अधिक सरल नहीं किया जा सकता है। यहाँ पर देखिएगा ऑप्शन में जाएं तो फर्स्ट भिन्न को और अधिक सरल नहीं किया जा सकता क्योंकि ये बटे में 43 है जो कि अभाग संख्या है, ये किसी से नहीं कटेगा, इसका मान 33/43 ही रहेगा। बाकी ये सभी को सरल किया जा सकता है। ऑप्शन नंबर इसका फर्स्ट करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 83 है, सरल बनाएं अर्थात सरल करें। देखिए 6/27 फिर भाग का सिंबल है 27/30 फिर भागे 20/81। अभी देखिए इसको सॉल्व जब करेंगे तो पहले लिख लेते हैं 6/27, ये ज्यों का त्यों लिख लेंगे और ये जो भाग का सिंबल है इसको गुणे में कन्वर्ट कर लेंगे तो अगली भिन्न का अंश और हर पलट जाएगा, मतलब 30/27 लिख लेंगे यहाँ पर। फिर अगला भाग का सिंबल यहाँ पर गुणे में जब कन्वर्ट करेंगे तो ये अंश और हर पलट देंगे, मतलब 81 बटे हो जाएगा 20। इसी को सॉल्व कर लेना है। तो यहाँ पर देखिएगा 0 0 तो पहले कैंसिल आउट हो जाएगा। अब यहाँ पर 27 एकम 27, 27 तिया 81, फिर 3 से 3 एकम 3, सॉरी हाँ 3 नंबर 27, फिर 3 से 3 एकम 3, 3 त्रिका 9, 3 बार जाएगा। यहाँ 3 दूनी 6, नीचे 6 ऊपर भी 6, तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा। तो वैल्यू आएगी 1, मात्र 1 बचेगा, सब कैंसिल आउट हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 84 है, 0.3 अपान 1000 1000 किसके बराबर है। यहाँ पर देखिए 0.3 है तो इसको पहले लिख लेते हैं 0.3, फिर बटे में लिखा है 1 के बगल में 3 0, दशमलव जब रिमूव करेंगे तो एक अंक है तो नीचे 1 0 और बढ़ा देंगे तो 10,000 हो जाएगा नीचे। तो 3 बटे इसको लिख सकते हैं 10 की घात 4, 4 0 1 के बगल में, इसलिए 10 की पावर 4। अब ये 10 की घात 4 जब ऊपर जाएगा तो भाग फल लगा हुआ, तो जब इसको गुणे में ले जाएंगे तो घात का चिन्ह बदल जाएगा, +4 की जगह -4 हो जाएगा, 10 की पावर -4। जब ये भाग फल को गुणे में कन्वर्ट करते हैं, मतलब नीचे वाली राशि जब ऊपर ले जाते हैं तो घात का चिन्ह बदल जाता है। यही इसका आंसर होगा, 3 गुणे 10 की घात -4। ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 85 है, 4/9, देखिए अंश में भिन्न लिखी हुई है यहाँ पर और फिर बटे है इसके 12 को सरलतम रूप में परिवर्तित कीजिए। तो यहाँ पर देखिए ऊपर 4/9 है, ये एक भिन्न है और नीचे पूर्णांक लिखा है 12। तो देखिए याद रखिएगा जब अंश में भिन्न लिखी हो नीचे पूर्णांक हो तो ये हर नीचे गुणा हो जाएगा इसके पूर्णांक से, मतलब 4/12 इंटू 9 हो जाएगा। ये ऐसी कंडीशन हो जाती है। कैंसिल आउट करेंगे 4 एकम 4, 4 3 12, तो 3 गुणे 9 करेंगे तो 27 होगा नीचे, 1/27 इसका आंसर होगा। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 86 है, 1 सही 2/3 का व्युत्क्रमानुपाती क्या होगा। तो पहले तो 1 सही 2/3 को लिख सकते हैं, यहाँ पर देखिएगा 3 एकम 3 और 3 2 5, 5/3। अब 5/3 का उल्टा लिखना व्युत्क्रम तो 3/5 हो जाएगा, ये इसका आंसर हो जाएगा। इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 87 है, 4.025 का न्यूनतम भिन्न मान निम्न में से किसके बराबर होगा। यहाँ पर देखिएगा, यहाँ दशमलव में संख्या लिखी है 4.025। अब यहाँ पर बटे में देखिए दशमलव जब रिमूव करेंगे तो एक के बगल में 3 जीरो आएंगे क्योंकि 3 अंक है ऊपर, इसलिए तो बटे 1000 हो गया। अब ये कैंसिल आउट करेंगे 25 से, 25 से दोनों कट जाएंगे क्योंकि अंतिम में देखिए 2 अंक 25 है, यहाँ पर 00 है, तो 25 से कैंसिल आउट हो जाएगा। तो जब इसको काटेंगे 25 से तो पहले 25 एकम 25, फिर 15 152 हुआ, तो 25 छक्का 150, और फिर यहाँ पर 25 होगा, 25 एकम 25, नीचे देखिए 25 चौको 100 1 0, तो यहीं पर ये आंसर आ जाएगा 161/40। ये आंसर होगा इसका 161/40। इसका ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 88 है, निम्नलिखित में से कौन सा fraction 4/11 के समान नहीं है। अच्छा, इसमें देखेंगे जिसमें कैंसिल आउट करने पर 4/11 नहीं आएगा वही 4/11 के समान नहीं होगा। यहाँ पर देखिए 16 से कैंसिल आउट करेंगे, 16 चौको 64, ये कैंसिल आउट होगा, 16 एकम 16, 16 एकम 16, ये तो 4/11 आ गया। यहाँ पर 5 से कैंसिल आउट करेंगे, 5 चौक 20, यहाँ पर 5 एकम 5, 5 एकम 5, यहाँ भी 4/11 आ गया। लास्ट वाले को देखिए 8 से कैंसिल आउट करते हैं, 8 चौक 32, यहाँ पर 8 एकम 8, 8 एकम 8, यहाँ भी 4/11 आ गया। लेकिन इस वाले भिन्न में 4/11 नहीं आएगा कैंसिल आउट करने पर। इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, ये 4/11 के समान नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 89 है, 2 सही 1/25 बराबर क्वेश्चन मार्क है। तो यहाँ पर देखिएगा, सबसे पहले तो लिख लेंगे 2 सही 1/25 को जब ये कन्वर्ट करेंगे तो 25 दूनी 50, 50 एक 51, 51/25। अब यहाँ पर देखिएगा 25 से भाग देना आसान नहीं होगा, इसलिए 25 को 100 के बराबर कर लेते हैं, तो 4 का गुणा ऊपर नीचे दोनों में कर लेंगे अंश और हर में, तो नीचे तो 25 चौको 100 हो गया, यहाँ पर 51 इंटू 4 करेंगे तो 204 आएगी वैल्यू। अब यहाँ पर देखिए 100 से जब भाग करना आसान है क्योंकि 00 2 0 हटाएंगे तो 2 अंक के बाद दशमलव लगेगा, मतलब 4 और 0 के बाद, मतलब 2.04 इसका आंसर हो जाएगा 100 से भाग करने पर। तो इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, 2.04। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 90 है, किसी दिन के कितने भिन्न 7 मिनट 12 सेकंड है। यहाँ पर ध्यान रखेंगे दिन में तो 24 घंटे होते हैं, ऊपर लिख लेते हैं 7 मिनट 12 सेकंड, यहाँ पर ऊपर हो जाएगा 7 मिनट 12 सेकंड और नीचे हो जाएगा 24 घंटे, ये आवर में है। अब ये भिन्न निकालना भिन्न में, तो सबसे पहले कन्वर्ट करेंगे सबसे छोटी यूनिट जो कि सेकंड होती है, तो यहाँ 7 मिनट को सेकंड में बदलेंगे तो 7 इंटू 60 कर देंगे, ये सेकंड में कन्वर्ट हो जाएगा, प्लस 12 सेकंड और ये टोटल सेकंड में कन्वर्ट हो गया। और यहाँ पर नीचे 24 घंटे हैं तो एक घंटे में 3600 सेकंड होते हैं, तो 24 इंटू कर देंगे 3600, तो ये कन्वर्ट हो गई, समान यूनिट हो गई। आप कैंसिल आउट कर लेंगे जो वैल्यू प्राप्त होगी। 7 6 42, 400 यहाँ 20 हुआ और प्लस 12 और तो 432, तो ऊपर वाली वैल्यू तो यहाँ आ जाएगी, देखिएगा 432, ऊपर 432 आएगा, नीचे यहाँ पर 24 इंटू 3600 करना है तो इसको ज्यों का त्यों लिखेंगे 24 इंटू 3600। अब यहाँ पर कैंसिल आउट कर लेंगे, देखिएगा यहाँ 4 से कैंसिल आउट करते हैं, 4 6 24 ये कट जाएगा, 4 से यहाँ 4 1 कम 4 भाग नहीं जाएगा, 4 8 32, फिर 6 से काट कैंसिल आउट करेंगे, 6 1 कम 6, यहाँ से देखिए 6 1 कम 6, फिर 4 48, 6 8 48, फिर 18 से 18 1 कम 18, 18 दूनी 36, 1/200, ये मान आ जाएगा 1/200, ये fraction बनेगी। तो इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। तो आप लोग याद रखेंगे सबसे पहले सेकेंड में कन्वर्ट कर लेंगे सभी को, मिनट को भी सेकेंड में, जो सेकेंड में है पहले से उसको छोड़ करके घंटे को भी सेकेंड में कन्वर्ट करना है, तो ये fraction आएगी 1/200। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 91 है, सरल करें। देखिए यहाँ पर 3 बटे, फिर ये भिन्न fraction लिखी हुई है नीचे, ऊपर पूर्णांक है नीचे दोनों में fraction है, तो इसको देखिएगा लिख सकते हैं, यहाँ पर ध्यान रखिएगा, फर्स्ट में लिख सकते हैं 3 बटे, अब ये देखिए 3 7 21, 21 1 22, तो इसको 22/3 कन्वर्ट कर लेंगे, प्लस अगली को देखिए 3 बटे, यहाँ पर 3 7 21, 21 1 22, 22/7। अब देखिए नीचे तो ये दोनों में fraction लिखी हुई है, भिन्न लिखी है, तो ये भिन्न का हर अंश से गुणा हो जाएगा, मतलब 3 के साथ, तो 3 त्रका 9, अगली लाइन में लिखेंगे 9/22, ये 22 रहेगा, प्लस इस 7 का गुणा इस 3 से करेंगे तो 7 नहीं 63, 63/22। फाइनली यहाँ पर देखिए हर समान हो गया दोनों में, तो 22 आ जाएगा इसका LCM, और 63 प्लस 9 करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगी वैल्यू 72, यहाँ पर लिख लेंगे 72। सॉरी यहाँ पर एक वैल्यू यहाँ पर मिस्टेक लिख गई, यहाँ 63 नहीं होगा, यहाँ पर 7 1 21 होगा। यहाँ पर देखिए 7 का गुणा जब 3 से होगा तो 7 1 21, 21/22, तो 21 और 9 जब जोड़ेंगे तो यहाँ पर 30 आ जाएगी वैल्यू, इस 7 की जगह यहाँ पर 30 प्राप्त होगी, तो 30/22। अब इसको कैंसिल आउट करेंगे 2 से तो 11 बार जाएगा और ये 2 से 15 बार, 15/11 को लिख सकते हैं 11 1 कम 11 1 सही 4/11, ये वैल्यू यहाँ इस तरह कन्वर्ट कर लेना है, तो ये मिश्र भिन्न में ही आंसर है 1 सही 4/11, ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट है। तो इस तरह सॉल्व करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 92 देखिएगा, 4/11 प्लस 2/7 प्लस 3/5 का हल ज्ञात करें। यहाँ पर देखिए पहले दो भिन्न सॉल्व करेंगे, यहाँ पर लिखा है 4/11 प्लस 2/7 और प्लस 3/5। पहले जब दो भिन्न लिखेंगे तो सॉल्व करेंगे तो तिर्यक गुणा करेंगे, 4 7 28, आगे यहाँ पर लिखते जाएंगे ऊपर 28 आएगा और 11 दूनी 22 प्लस यहाँ 22 हो जाएगा और नीचे हो जाएगा आपस में गुणा करेंगे 11 7 77 और ये प्लस 3/5 जो का त्यो उतार लेंगे। आगे देखिएगा 22 और 28 जब जोड़ेंगे तो 50 आएगी वैल्यू, 50/77 77 प्लस 3/5। अब यहाँ पुनः तिर्यक गुणा करेंगे और नीचे आपस में गुणा करेंगे, तो यहाँ जब 50 का 5 से गुणा करेंगे तो 50 पंचे 250 और प्लस 377 इंटू 3 करेंगे तो यहाँ 7 1 21, 7 1 21, 2 23, 231 और बटे हो जाएगा। जब आपस में इनका गुणा करेंगे 77 और 5 का तो 385 वैल्यू आएगी। अब इसको जब जोड़ेंगे 250 और 231 तो यहाँ पर 481 और बटे हो जाएगा 385, यही इसका आंसर हो जाएगा 481 बटे 385। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 93 है, नीचे दिए गए भिन्नों में से कौन सी भिन्न 9/17 के बराबर नहीं है। यहाँ पर देखिएगा 9/17 के बराबर वही भिन्न नहीं होगी जिसको कैंसिल आउट करने पर 9/17 ना आए। सभी को जैसे इस फर्स्ट सेकंड को देखिए तो 3 से 3 नंबर 27 और 3 से 17 3 51, ये तो 9/17 आ रहा है। यहाँ पर भी देखिए जब कैंसिल आउट करेंगे यहाँ 7 से तो 7 नहीं है 63 और 17 7 119, तो यहाँ भी 9/17 आ गया। फिर नेक्स्ट ये किया 17 से कैंसिल आउट कर देंगे दोनों को तो 17 नहीं है 153 और 17 का वर्ग 289 होता है, यहाँ भी 9/17 आ गया। लेकिन इस भिन्न को जब कैंसिल आउट करेंगे तो 9/17 नहीं आएगा, किसी भी संख्या से आप काटिएगा ये 9/17 के बराबर नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 94 है, 1 मीटर में कुल कितने किलोमीटर होते हैं। तो देखिए 1 मीटर को किलोमीटर में बदलना है तो जब मीटर को किलोमीटर में बदलना होता है तो 1000 से भाग कर देते हैं, 1/1000। अब ये किलोमीटर में कन्वर्ट हो गया। अब यहीं पर वैल्यू लिखेंगे, जब 3 जीरो हटाएंगे तो ऊपर 3 अंक के बाद दशमलव लगाएंगे, अर्थात 0.002011 होगा, 0.001 किलोमीटर, यही इसका आंसर हो जाएगा। इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अगले टाइप का यहाँ से टाइप क्वेश्चन नंबर 95 देखिएगा, यदि 2/11 को -5/14 के व्युत्क्रम से गुणा किया जाए तो इसका मान क्या होगा। यहाँ पर देखिएगा तो पहले तो लिख लेंगे 2/11 और गुणा करना है -5/14 के व्युत्क्रम से उल्टा, तो -14/5 हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर वैल्यू कितनी आती है, तो पहले कैंसिल आउट करेंगे, यहाँ पर कैंसिल आउट नहीं होगा, सीधा सीधा गुणा करेंगे, 14 दूनी 28, ऊपर -28 और नीचे हो जाएगा 11 25 55, तो -28/55 आएगा गुणनफल। इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 96 देखिएगा, 7/5 और 9/5 के व्युत्क्रमों के योग का व्युत्क्रम इनमें से किसके बराबर है। यहाँ पर सबसे पहले तो इन दोनों के व्युत्क्रम लिख लेंगे, तो 5/7 का व्युत्क्रम 7/5 होगा, फिर प्लस योग करना है, 9/5 का व्युत्क्रम 5/9 हो जाएगा। इन दोनों को पहले जोड़ेंगे, फिर जो आएगा उसका व्युत्क्रम पुनः निकालना है। तो देखिए 7 नहीं है 63, तिर्यक गुणा कर लेंगे, प्लस यहाँ पर 5 पचम 25 और नीचे वैल्यू हो जाएगी 9 पना 45। अब यहाँ पर देखिए वैल्यू आ जाएगी, आपस में जोड़ लेंगे ऊपर, तो 5 3 8 6 2 8, 88/45। अब इसका व्युत्क्रम पुनः लिखना है तो 88/45 का व्युत्क्रम हो जाएगा 45/88, ये इसका आंसर हो जाएगा। तो देखिए ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट है, 45/88 आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 97 देखिएगा, किसी भिन्न और उसके व्युत्क्रम का योग 2 सही 25/66 है, तो इन दोनों में से बड़ी संख्या क्या होगी। तो इसमें ऑप्शन का सहारा लेंगे। यहाँ पर देखिए मान लेते हैं बड़ी संख्या डी नंबर ऑप्शन में है 11 एकम 11 और 11 5 16, 16/11 ये बड़ी संख्या है। तो यदि इसका सॉरी ऑप्शन नंबर इसका सेकंड करेक्ट है, सेकंड को ही लेते हैं। देखिए यहाँ पर लिखा है 1 सही 5/6, तो इसको लिखा जा सकता है 1 गुणे 6 करेंगे तो 6 एकम 6, 6 5 11, इसको लिख सकते हैं 11/6। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट है। तो ये 11/6 बड़ी है यदि, तो इसका व्युत्क्रम हो जाएगा, क्योंकि एक भिन्न और उसके व्युत्क्रम का योग दिया है 2 सही 25/66, इसका उल्टा हो जाएगा 6/11। तो यहाँ पर ध्यान रखेंगे नीचे 66 आएगा एलसीएम, तो यहाँ पर एलसीएम 11 और 6 का देखेंगे तो 11 6 गुणा करेंगे तो 66 नीचे आ जाएगी वैल्यू, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। आपको एलसीएम 66 चाहिए, नीचे 66 वैल्यू आ जाए, बाकी किसी ऑप्शन में नीचे 66 नहीं आएगा, इसलिए इसके ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट है। आप ऑप्शन से चेक कर लेंगे या फिर ऐसा कर लेंगे कि भिन्न को पहले कन्वर्ट करेंगे, जैसे इसको लिख सकते हैं तो 6 एकम 6, 6 5 11, 11/6, तो अंश और हर का गुणनफल जिसमें 66 आ जाएगा वही इसका उत्तर होगा, क्योंकि नीचे वैल्यू 66 है, तो एलसीएम 66 चाहिए, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। इसको डायरेक्ट ऑप्शन से ही सॉल्व करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, सेम क्वेश्चन देखिए यहाँ पर 98 नंबर है, एक धनात्मक भिन्न और इसके व्युत्क्रम के बीच का अंतर 6 सही 39/160 है, तो विचाराधीन भिन्न कौन सी है। यहाँ पर भी देखिएगा, पहले यहाँ पर देखिए 160 एलसीएम आएगा, तो जिसमें अंश और हर का गुणा करने पर 160 आएगा वही उत्तर हो जाएगा। तो देखिए 32 पंचे 160 होता है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर ए ही करेक्ट है। यहाँ पर भिन्न हो जाएगी 32/5। बाकी यहाँ 13 गुणे 8 करेंगे, 13 अट्ठे 104 होगा, 15 अट्ठे 120 होगा, 16 पंचे 80 होता है, इसलिए कोई ऑप्शन नहीं होंगे, ध्यान रखेंगे इसका ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट है। अंश और हर का गुणनफल ये एलसीएम 160 आएगा, ये 160 यहाँ भी आ रहा है, तो अंश और हर का गुणा करके आप चेक कर लेंगे तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 99 है, किसी भिन्न और उसके व्युत्क्रम का अंतर 9/11 है, तो उसी भिन्न और उसके व्युत्क्रम दोनों के घनों का अंतर क्या होगा। यहाँ पर देखिए भिन्न यदि x है तो उसका व्युत्क्रम 1/x होगा, इन दोनों का अंतर दिया है यहाँ पर 9/11, पहले लिख लेंगे। आप कह रहा है कि उनके घनों का अंतर यानी x cube upon 1 upon x cube minus करके इसका अंतर क्या होगा। तो एक फार्मूला होता है, यदि x minus 1 upon x equal to a हो तो x cube minus 1 upon x cube उनके घनों का अंतर होता है a cube plus 3a। ये इसी में आपको वैल्यू पुट करना है। तो यहाँ पर देखिए a की वैल्यू 9/11 है, तो यहाँ पर a cube कर देंगे, मतलब 9/11 का होल क्यूब, यहाँ पर a cube और प्लस 3a है तो 3 इंटू ए की वैल्यू यहाँ पर 9/11 रखेंगे। तो इसी को सॉल्व कर लेंगे तो 9 का क्यूब होता है 729, 9 का घन, और बटे 11 का घन होता है 1331।
इस तरह वैल्यू आएगी, प्लस यहाँ 9 त्रिक 27 और बटे हो जाएगा 11, दोनों को जोड़ना है। यहाँ 1331 है तो इसको भी 1331 करना है, तो 11 का घन 1331 होता है, तो 11 तो है ही है, 121 का गुणा और कर देंगे, ऊपर नीचे दोनों में करना होगा। तो देखिए नीचे 1331 आ जाएगा, जब आप सॉल्व करेंगे तो ये LCM आ जाएगा 1331, क्योंकि अब दोनों के हर समान हो गए। और ऊपर देखिए वैल्यू आएगी, यहाँ पर 7 एकम 7, इकाई में 7 है, यहाँ पर 9 है तो 9 7 16, इकाई में यहाँ पर 6 आएगा। तो देखिए एक ही ऑप्शन में इकाई में 6 लिखा हुआ है, ऑप्शन नंबर सी। देखिए 3996, यहाँ जब गुणा करके जोड़ेंगे तो 3996 बटे 1331, इस तरह से इसका आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है 3996 बटे 1331। तो इस तरह आपको सॉल्व करना है, ये एक इसकी प्रोसेस होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 100 है, 4/5 में कितना जोड़ा जाए कि 5/4 प्राप्त हो जाए। यहाँ पर देखिएगा 4/5 में यक्स जोड़ेंगे, ऐसे प्रश्न में आप यक्स ही मान लिया करिए, बराबर मिलेगा 5/4। अब देखिए यक्स की वैल्यू फाइंड करना है तो 4/5 को पक्षांतर कर देंगे, तो यहाँ पर देखिए यक्स बराबर हो जाएगा, ये जो पहले से लिखा है उस वैल्यू को लिख लेंगे 5/4, और ये प्लस 4/5 इधर आएगा तो माइनस 4/5 हो जाएगा। अब इसी को सॉल्व कर लेंगे, देखिए 5 का 5 से गुणा करेंगे तो 5 पचम 25, फिर ये माइनस है तो माइनस लगाएंगे, 4 चौक 16 और बटे हो जाएगा 4 पंचे 20, आपस में गुणा होगा तो ये वैल्यू हो जाएगी 25 में जब 16 घटाएंगे तो 9, 9/20 इसका आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट है, 9/20। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए अगले टाइप का, यहाँ से Type-7 start होता है। क्वेश्चन नंबर 101 देखिएगा, 5/11 और 11/5 का योग क्या होगा। यहाँ लिख लेते हैं 5/11 प्लस 11/5। अब दोनों को जोड़ना है तो तिरिया गुणा करेंगे 5 पचम 25 और प्लस 11 गुणे 11 करेंगे तो 121, 11 का वर्ग होता है, नीचे आ जाएगा 11 पचे 55। यहाँ पर अब देखिए ऊपर वाली वैल्यू जब जोड़ेंगे तो 25 और 21 46 होता है, मतलब 146 यहाँ जोड़ने पर आएगा और बटे होगा 55, 146 बटे 55, इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 102 है, 2/3, 3/4, 4/5, 5/6 में सबसे बड़ी और सबसे छोटी भिन्न का अंतर ज्ञात कीजिए। ये क्वेश्चन पुनः रिपीट हो गया है। यहाँ देखिए अंश और हर का अंतर समान है, 2/3 एक का अंतर है, यहाँ भी अंतर एक का है, यहाँ भी अंतर एक का है, यहाँ भी अंतर एक का है, और अंश हर से छोटा है यहाँ पर देखिए सभी भिन्न में। तो फिर इसमें बड़े अंकों से बनी भिन्न बड़ी होती है अर्थात बड़ी 5/6, और छोटे अंकों से बनी भिन्न छोटी होती है अर्थात 2/3 छोटी होगी। तो यहाँ 5/6 में 2/3 घटाना है, दोनों का अंतर निकालना था। तो यहाँ देखिए हर में 6 है तो इसको भी 6 के इक्वल बनाना है, तो 2 का गुणा अंश और हर दोनों में कर लेंगे। यहाँ देखिए 6 हो गया तो नीचे तो LCM 6 आएगा, ऊपर दोनों को आपस में घटाएंगे तो 5 माइनस 2 दूनी 4, तो जब 5 में 4 घटाएंगे तो 1 और बटे हो जाएगा 6, इसका अंतर आएगा दोनों का 1/6। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 103 है, 5/2 तथा 2/5 का योग ज्ञात कीजिए। यहाँ पर देखिए 5/2 फर्स्ट भिन्न है, यहाँ लिखेंगे 5/2 प्लस सेकंड भिन्न है 2/5, इनका योगफल निकालना है। तो देखिए 5 का गुणा 5 से करेंगे, 5 पचम 25 प्लस 2 दूनी 4 और बटे हो जाएगा 2 पंचे 10, तो 25 4 29, 29 बटे इसका 10 आंसर होगा। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर देखिए यहाँ पर 104 है, संख्याओं 3.03 और 2.05 के योग और इनके अंतर को जोड़ने पर प्राप्त होने वाली संख्या कौन सी है। पहले तो इनका योग निकाल लेंगे फिर अंतर निकालेंगे पहले दोनों का। तो 3.03 यहाँ पर पहले लिख लेते हैं और प्लस 2.05, 2.05 पहले योग निकालेंगे, दोनों को जोड़ेंगे। यहाँ जोड़ने पर आएगा 5 3 8, यहाँ पर 0 ही रहेगा, दशमलव 3 2 5, 5.08 योग आएगा। अंतर निकालेंगे 3.03 और माइनस 2.05, यहाँ पर दोनों को आपस में घटा लेंगे। तो देखिए 13 में 5 घटाएंगे 8, यहाँ पर ये वैल्यू 9 बचेगी और 1 2 में 2 घटाएंगे 0, 0.98 अंतर आएगा। अब ये जो आया तो इन दोनों को पुनः प्लस कर लेंगे, योग और अंतर को फिर पुनः प्लस करेंगे। तो देखिए फर्स्ट में आया है 5.08, यहाँ पर देखिए 5.08 लिख लेंगे और सेकंड आई है भिन्न सॉरी दशमलव 0.98, तो यहाँ पर लिखेंगे 0.98। अब इन दोनों को जोड़ लेना है, लास्ट में प्लस कर लेंगे। तो 8 8 16 की 6 हासिल 1, 9 1 10 की 0 हासिल 1, 5 1 6, 6.606 होगा, 6.06 इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 105 है। देखिए 3/4 माइनस 2/3 में से कौन सी संख्या घटाई जाए कि प्राप्त परिणाम -1/6 हो। सबसे पहले तो इसी को सॉल्व कर लेंगे, 3 3 का 9 माइनस 4 दूनी 8, तो 9 में 8 घटाएंगे 1 होगा, नीचे 4 3 12, मतलब 1/12 यहाँ पर है, ये भिन्न 1/12 लिखी हुई है। इसमें करा कि कौन सी संख्या घटाई जाए, तो 1/12 में यहाँ पर घटा देंगे यक्स, तो परिणाम प्राप्त हो जाता है -1/6, तो यहाँ लिखेंगे -1/6। <clears throat> इसी को सॉल्व करना है। तो देखिए माइनस एक्स जो है तो ये ले जाएंगे उस साइड तो प्लस एक्स हो जाएगा, और -1/6 को इधर ले आएंगे तो प्लस 1/6, तो 1/12 के बगल में प्लस 1/6 होगा, बराबर हो जाएगा यक्स। यही मान ज्ञात करना है। देखिए यहाँ पर 12 है तो इसको भी 12 के इक्वल बनाना है, तो 2 का गुणा अंश और हर दोनों में कर देंगे, तो यहाँ भी 12 हो गया, यहाँ भी 12 हो गया। तो देखिए एलसीएम तो 12 आ जाएगा, एक्स बराबर एलसीएम आएगा 12, और ऊपर वाली संख्या जोड़ लेंगे 2 1 कम 2 और 1 3, तो 3/12, तो कैंसिल आउट करेंगे 3 1 कम 3, 3 चौक 12, तो ये भिन्न आ जाएगी 1/4, जोड़ने वाली सॉरी घटाने वाली भिन्न 1/4 होगी, जो कि ऑप्शन नंबर देखिए सी में दिया हुआ है। यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर सी 1/4 होगा, तो ये इसका आंसर है 1/4। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 106 है, भिन्न 15/19 के अंश और हर दोनों में से कौन सी संख्या को घटाई जाए, कौन संख्या घटाई जाए कि प्राप्त परिणाम 3/4 के बराबर हो। यहाँ पर देखिएगा, पहले भिन्न लिख लेंगे 15/19। अब ऑप्शन से वैल्यू लेंगे, यहाँ पर दोनों में घटाना है कि ये प्राप्त परिणाम 3/4 आ जाए। तो यहाँ पर देखिएगा, यदि ऑप्शन से 3 को ले लें, ऑप्शन नंबर डी, तो 3 यहाँ भी घटाएं, 3 यहाँ भी घटाएं, तो ऊपर 15 में 3 घटाएंगे तो 12 प्राप्त होगा, नीचे 19 में 3 घटाएंगे 16। अब ये कैंसिल आउट करेंगे 4 से, 4 3 12, 4 चौक 16, तो देखिए 3/4 यहाँ पर प्राप्त हो रहा है, 3/4 मिल गया। मतलब ऑप्शन का सहारा लेंगे, इसका ऑप्शन नंबर डी ही करेक्ट है। 3 घटाना होगा अंश और हर में, तो आप ऑप्शन से जब घटाएंगे तो पता चल जाएगा जिसमें ये शर्त लागू होगी, जिस ऑप्शन को रखने पर 3/4 प्राप्त होगा वही ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका बेसिक तरीका भी देख सकते हैं। देखिए भिन्न है 15/19, तो यहाँ लिखेंगे 15:19, 15/19 को लिख लेंगे 15:19। अगला परिणाम जो प्राप्त होता है वो 3/4 है, तो इसको लिख लेंगे 3:4। अब यहाँ पर जो घटाई जाने वाली संख्या कह रहा तो इसको यक्स घटाया जाए, इस तरह लिख लेंगे। आप तिर्यक गुणा करेंगे और फिर माइनस करेंगे तो 15 चौको 60 और 19 तिया 57, तो बड़ी संख्या में छोटी संख्या घटाएंगे, 60 माइनस 57 बराबर, यहाँ पर देखिए 3x और 4x, यहाँ भी तिर्यक गुणा करेंगे तो 4x में 3x घटा देंगे तो x value बचेगी। अब x बराबर यहाँ पर देखिए 60 में 57 घटाएंगे तो 3, मतलब ये x की वैल्यू 3 आ जाएगी। इस तरह बेसिक तरीका भी है, जब इस तरह का क्वेश्चन आएगा तो आप डायरेक्ट इस तरह भी सॉल्व कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 107 है, किस संख्या को भिन्न 42/45 के अंश और हर दोनों में से घटाएं कि प्राप्त भिन्न 5/6 के बराबर हो। सेम क्वेश्चन है तो ऑप्शन का भी सहारा ले सकते हैं। ऑप्शन का यदि सहारा लेंगे, मान लीजिए 27 घटाए, पहला ऑप्शन है, तो 42/45 है, प्रत्येक में 27 आपको माइनस करना है अंश और हर दोनों में। ऑप्शन का ही सहारा ले लेते हैं तो आपको 5/6 प्राप्त करना है। देखिए 12 में 7 घटाएंगे तो यहाँ 5 और 3 में 2 घटाएंगे 1, 15, और फिर बटे हो जाएगा, 15 में 7 घटाएंगे 8 और यहाँ पर 3 में 2 घटाएंगे 1, 18। अब इसको कैंसिल आउट करेंगे 3 से, तो 3 पच्चे 15, 3 छंग 18, तो देखिए 5/6 प्राप्त हो रहा है, अर्थात इसका ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही होगा। आप ऑप्शन का सहारा ले लेंगे तो इससे इजी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 108 है, 1 घंटे के 5 मिनट और 1 घंटे के 20 सेकंड के भिन्नों के बीच अंतर कितना होगा। यहाँ पर देखिएगा 1 घंटे का 5 मिनट, तो 5 ऊपर रखेंगे और 1 घंटे में होता है 60 मिनट, तो 60 नीचे आएगा, माइनस फिर 1 घंटे के 20 सेकंड, तो 20 सेकंड वैल्यू दिया सेकंड में, तो 20 ऊपर लिखेंगे और 1 घंटे में होता है 3600 सेकंड, तो 3600 लिख लेंगे नीचे, या 60 इंटू 60 भी यहाँ पर कर सकते हैं।
60 इंटू 60, ये दोनों सेकेंड में ही रहेंगे, यूनिट समान रखना है। अब यहाँ पर देखिए इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर ये 60 है तो इसको भी 3600 बनाना है, तो 60 का गुणा अंश और दोनों में कर लेते हैं, तो नीचे तो 3600 हो जाएगा, एलसीएम आएगा देखिए 3600, दोनों का हर समान हो गया। ऊपर 60 पंचे 300 में 20 घटाएंगे तो 280, यहाँ पर वैल्यू बचेगी 280। 0 0 पहले कैंसिल आउट कर लेंगे, फिर 4 से, तो 4 सते 28 और यहाँ 4 से कैंसिल आउट करेंगे 4 नहीं है 36, 7/90। अब यहाँ पर देखिए 7/90 को लिखा जा सकता है, ऑप्शन में यदि जाएँ तो ऑप्शन नंबर सी में लिखा हुआ है 7/90, क्योंकि यहाँ पर दशमलव जब हटाएंगे तो नीचे एक जीरो लगाएंगे, 7/90 ही होगा, मतलब 0.7/9 को लिखा जा सकता है 7/90, इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। तो देखिए दूसरे फॉर्म में लिख दिया है, इसको डिवाइड करने के बाद लिखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 109 है, वह कौन सी भिन्न है जिसे 1/2 में से घटाने पर शेष 3/4 प्राप्त होता है। अब देखिए यहाँ पर 1/2 में से हम भिन्न यक्स घटा लेते हैं तो शेष फल 3/4 प्राप्त होता है। अब इसको सॉल्व कर लेंगे, जब माइनस एक्स को उस पक्ष में ले जाएंगे तो प्लस एक्स हो जाएगा और 3/4 इधर ले आएंगे तो माइनस 3/4, तो 1/2 के बगल में लिखेंगे माइनस 3/4 बराबर हो जाएगी वैल्यू यक्स। अब देखिए यहीं पर इसको सॉल्व कर लेंगे, हर इसका समान करना है, 2 को 4 बनाना तो 2 का गुणा ऊपर नीचे दोनों में कर लेंगे, तो नीचे तो 4 आ जाएगा क्योंकि देखिए 4 यहाँ भी है 4 यहाँ भी, तो एलसीएम 4 आएगा। ऊपर 2 1 कम 2, 2 में 3 घटाएंगे तो माइनस 1, तो ये माइनस 1/4 इसका आंसर होगा। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 110 है, 3/15 प्लस 13/14 माइनस 19/21 प्लस 31/35 माइनस 23/30 का मान क्या होगा। यहाँ पर देखिएगा पहले इसके फैक्टर कर लेते हैं नीचे सभी के, तो 3 पचे 15, फिर यहाँ पर 14 को लिखेंगे 2 सत्ते 14, फिर यहाँ 21 को लिखेंगे 3 सत्ते 21, 35 को लिखेंगे 5 सत्ते 35, ऐसे फैक्टर सभी में कर लेंगे, और 30 को लिखेंगे 2 3 6 5 30। अब देखिए यहाँ पर फैक्टर करने के बाद देखिए डायरेक्ट एलसीएम निकालेंगे सभी का, तो एलसीएम में आ जाएगा सभी फैक्टर आएंगे, जैसे 2 आएगा, 3 आएगा, 5 आएगा और 7 आएगा। तो यहाँ लिख लेते हैं 2 इंटू 3 इंटू 5 इंटू 7, ये इसका एलसीएम आ जाएगा। अब फर्स्ट में देखिए यहाँ पर 3 5 है, तो 3 5 जब कैंसिल आउट हो गए यहाँ से 3 5, तो बचेगा केवल आपके पास 2 और 7, तो 7 दूनी 14, 14 को गुणा 3 से करेंगे तो 3 इंटू 14 पहला मान हो गया। फिर बीच में देखिए प्लस लगा हुआ है तो यहाँ पर देखिए प्लस लगा लेंगे, यहाँ प्लस होगा। फिर आगे देखिएगा यहाँ पर सेकेंड में यहाँ पर 2 और 7 है सेकेंड के फैक्टर में, तो जब 2 और 7 को कैंसिल आउट करेंगे तो बचेगा आपके पास 3 और 5, तो यहाँ पर 5 3 15 हो जाएगा। जब आपस में इसका गुणा करेंगे तो 5 3 15, 15 का गुणा 13 से करेंगे तो 13 इंटू हो जाएगा 15 सेकेंड वैल्यू। फिर आगे देखिए माइनस लगा हुआ है तो माइनस लगा देंगे।
फिर आगे देखिए इसके फैक्टर में 3 7 है, तो 3 और 7 को जब कैंसिल आउट करेंगे यहाँ से तो 3 7 कैंसिल आउट होगा तो 2 और 5 बचेगा, तो 2 पंचे 10, 10 का गुणा 19 से करेंगे तो 19 इंटू हो जाएगा यहाँ पर 10। फिर आगे प्लस लगा है तो प्लस लगाएंगे। अब 35 में देखिए 5 7 35, तो 5 7 कैंसिल आउट करेंगे तो 2 3 6 बचेगा, यहाँ पर 2 3 6 बचेगा तो 6 गुणे 31 कर देंगे, 31 इंटू 6, यहाँ पर 6 का गुणा 31 है। आगे और देखिएगा माइनस लगा है तो माइनस लगा देंगे, यहाँ 2 3 5 कैंसिल आउट होगा, 2 3 5 तो बचेगा केवल 7, और 7 का गुणा 23 से करेंगे, 23 इंटू 7। अब जो वैल्यू आएगी बस इसको सॉल्व कर लेना है। देखिए 2 5 से तो 1 0 होता है और 7 3 21, तो 1 0 और 21 लिखेंगे यहाँ पर तो 210 हो जाएगा, नीचे आ जाएगा 210। ऊपर देखिए वैल्यू आएगी 14 त्रिक 42, यहाँ पर लिखते जाएंगे, प्लस 13 गुणे 15 करेंगे तो 15 तिहाई 45, हासिल 4, 15 कम 15 4 19, 195 माइनस 19 दहम 190, ये ऊपर वाली वैल्यू लिख रहे हैं। फिर प्लस यहाँ पर 31 गुणे 6 करेंगे तो 6 कम 6, 6 त्रिक 18, 186 और माइनस हो जाएगा 23 इंटू 7, 7 त्रिक 21 और 7 दूनी 14, 14 2 16, 161। अब जब इसको सभी को सॉल्व कर लेंगे आप तो सॉल्व करने पर यहाँ पर वैल्यू बचेगी डायरेक्ट, यहाँ पर देखिएगा जब आपस में इसको देखिए 195 में 90 घटेगा तो 5 बचा और यहाँ पर 186 में 161 घटाएंगे तो 25, तो 25 5 30 और 30 और 42 जब जुड़ेगा तो 72 हो जाएगा। ऊपर 72 वैल्यू बचेगी, नीचे यहाँ पर 210 है। अब इसको कैंसिल आउट करेंगे तो देखिए कैंसिल आउट करना है तो सिंप्लीफाई हो जाएगा, 4 से सॉरी 2 से इसको कैंसिल आउट करेंगे, 6 से कैंसिल आउट कर देते हैं तो 12 6 72, 12 बार जाएगा, यहाँ पर 6 त्रिक 18 और 6 5 30 35, 12/35 इसका आंसर आएगा। तो इस तरह आप लोग सॉल्व करेंगे, इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, 12/35। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 111 है, 1/6 से किसी भिन्न को घटाने पर 1/13 आता है तो वह भिन्न क्या है। तो यहाँ पर देखिएगा 1/6 से कोई भिन्न यक्स मान लेते हैं, उसको घटाने पर 1/13 प्राप्त होता है। तो देखिए यक्स की वैल्यू फाइंड करना है तो माइनस एक्स जब उस पक्ष में ले जाएंगे तो प्लस एक्स हो जाएगा और 1/13 इधर ले आएंगे इस तो माइनस 1/13। तो देखिए 1/6 माइनस 1/13 और बराबर ये वैल्यू हो जाएगी यक्स के। अब यहाँ देखिए तिर्यक गुणा करेंगे 13 1 कम 13 और माइनस 6 1 कम 6, यहाँ पर 6 और बटे हो जाएगा 13 6 78। अब ये बराबर वैल्यू हो गई यक्स के। तो यहाँ पर देखिए 13 में जब 6 घटाएंगे तो 7, यहाँ पर आ जाएगी वैल्यू 7/78, 7/78 ये वैल्यू होगी, यही इसका आंसर होगा, ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 112 है, दो भिन्नों का योग 7/4 है, यदि उनमें से एक 5/3 है तो दूसरी भिन्न का मान कितना होगा। यहाँ पर देखिए एक भिन्न दिया है 5/3 और दूसरी भिन्न यहाँ पर यक्स मान लेते हैं, दोनों भिन्नों का योग दिया हुआ है 7/4, तो ये यहाँ पर 7/4। अब देखिए इसको पक्षांतर कर लेंगे तो यक्स बराबर, देखिए यक्स बराबर वैल्यू हो जाएगी 7/4 जो का तो रहेगा, इसका जब पक्षांतर होगा 5/3 तो -5/3 हो जाएगा। अब इसी को सॉल्व कर लेंगे तो यहाँ पर देखिए 3 7 21 और -4 5 20 और बटे हो जाएगा 12, 4 3 12। तो यहाँ पर देखिए 21 में जब 20 घटाएंगे तो एक वैल्यू बचेगी 1/12 इसका आंसर होगा। तो इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 113 है, 0.02 तथा 0.002 के बीच का अंतर ज्ञात करें। यहाँ पर घटाना है, लिख लेते हैं 0.02 और यहाँ पर अगली भिन्न दशमलव भिन्न है 0.002। अब इसको आपस में जब माइनस करेंगे, यहाँ पर 0 लगाएंगे तो एक हासिल लेंगे, 10 में 2 घटाएंगे 8, यहाँ पर वैल्यू 1 बचेगी, यहाँ 0 ही रहेगा और पॉइंट में यहाँ भी 0 रहेगा। जब आपस में माइनस करेंगे 0.0018 आएगा इसका आंसर। इसका ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 114 है, निम्न में से कौन सी भिन्न को 3/4 से घटाने पर परिणाम 5/12 प्राप्त होगा। अब देखिए 3/4 से घटाना है तो मान लेते हैं कि वो भिन्न यक्स है, 3/4 से यक्स को हटाएंगे तो 5/12 प्राप्त होता है। अब यहाँ पर यक्स को प्राप्त करना है, यक्स का मान यहाँ पर, तो माइनस एक्स उस पक्ष में ले जाएंगे, पक्षांतर करेंगे तो प्लस एक्स, और ये 5/12 इधर ले आएंगे तो माइनस 5/12। तो देखिए 3/4 के बगल में माइनस 5/12 हो जाएगा और बराबर ये हो जाएगा यक्स। अब देखिए यहाँ पर 12 है तो इसको भी 12 के इक्वल करेंगे तो 3 से गुणा करेंगे 4 3 12, तो ऊपर भी 3 का गुणा करेंगे तो यहाँ पर देखिए वैल्यू प्राप्त हो जाएगी 3 3 का 9 और 9 माइनस 5 तो 4, 4 बटे में हो जाएगा 12 क्योंकि LCM 12 आएगा, हर समान है, और बराबर ये x, तो 4 1 कम 4, 4 3 12, तो यहीं पर 1/3 प्राप्त होगा x की वैल्यू। तो इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 115 है, देखिए 10/11 में क्या जोड़ा जाए कि योग 11/10 प्राप्त हो जाए। तो यहाँ पर लिखेंगे 10/11 में यक्स जोड़ेंगे प्लस एक्स, तो ये योगफल हो जाएगा 11/10। अब इसको सॉल्व करेंगे तो यक्स बराबर पक्षांतर कर लेंगे 11/10 और ये प्लस 10/11 है तो इधर आएगा तो माइनस 10/11 हो जाएगा। अब इसी को हल करना है तो देखिएगा यहाँ पर देखिए यक्स बराबर 11 गुणे 11 करेंगे तो 121 होगा, माइनस 10 गुणे 10 करेंगे तो 100, 10 दहम 100 और बटे हो जाएगा 11 दहम 110। तो यहाँ पर फाइनली यक्स की वैल्यू आ जाएगी 121 में जब 10 घटाएंगे तो 21 आएगा, सॉरी 100 घटाएंगे 21 और बटे 110, यही इसका आंसर हो जाएगा 21/110। ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 116 है, 5 सही 3/5 में क्या जोड़ा जाए कि मान 8 सही 3/7 प्राप्त हो। यहाँ पर देखिएगा 5 सही 3/5 है तो इसको लिखेंगे ज्यों का त्यों, 5 सही 3/5 में यक्स जोड़ दें तो प्राप्त वैल्यू हो जाएगी 8 सही 3/7। अब इसी को सॉल्व करना तो यक्स की वैल्यू निकालना तो ये इसी साइड रहेगा बराबर। अब 8 सही 3/7 में घटा देंगे, इसमें देखिए वैल्यू को 5 सही 3/5, ये इसको माइनस कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए एक तरीका होता है, यदि ये पूर्णांक है और भिन्न है तो पूर्णांकों को पहले घटा लेते हैं, 8 में 5 घटाएंगे तो 3 आएगा, तो यक्स बराबर 3 प्लस और जो भिन्न है उसको ब्रैकेट में सॉल्व कर लेंगे, 3/7 माइनस 3/5, इसको ब्रैकेट में सॉल्व कर लेते हैं। देखिए यक्स बराबर वैल्यू आ जाएगी, ये 3 तो रहेगा, 3 प्लस ऊपर देखिए 5 3 15 और नीचे और यहाँ पर 7 3 21, तो 15 माइनस 21 और बटे वैल्यू हो जाएगी 7 3 7 पना 35, यहाँ नीचे वैल्यू आ जाएगी 35। 15 में 21 घटाएंगे तो माइनस 6 प्राप्त होगा, मतलब यक्स बराबर 3 माइनस 6 बटे 35। इसको सॉल्व करेंगे तो 35 से आई 105, तो यहाँ पर लिखेंगे 105 और माइनस 6 कम 6 तो 6 और बटे हो जाएगा 35। तो यहीं पर देखिए आंसर आएगा 105 में जब 6 घटाएंगे तो 99, 99 बटे 35, इसका आंसर आएगा 99 बटे 35, ये यक्स की वैल्यू होगी। तो इसमें देखिए ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट है, 99 बटे 35। ये इसका सरल तरीका है सॉल्व करने का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 117 है, दो भिन्नों का योग 7/6 है, उनमें से एक भिन्न 3/4 है तो दूसरी भिन्न क्या होगी। यहाँ पर देखिए एक भिन्न दिया है 3/4, दूसरी भिन्न यहाँ पर यक्स मान लेते हैं और दोनों का योग दिया है देखिए 7/6, यहाँ पर 7/6 के बराबर है। अब यक्स की वैल्यू फाइंड करना है तो यक्स तो इसी साइड रहेगा, यक्स बराबर यहाँ पर देखिए 7/6 और प्लस 3/4 पक्षांतर करेंगे तो यहाँ आएगा तो माइनस 3/4 हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर 6 4 का LCM 12 होता है तो 12 के इक्वल भी कर सकते हैं या कि फिर तिरिया गुणा इस तरह कर लें और नीचे आपस में, तो यक्स बराबर वैल्यू होगी देखिए 7 चौक 28 या 4 सते 28 माइनस 6 त्रिक 18, 6 का 3 से गुणा करेंगे बटे 6 चौको 24। अब इसको सॉल्व कर लेंगे, 18 में 28 माइनस होगा तो 10 बचेगा और 10 बटे 24। अब 2 से कैंसिल आउट करेंगे, 2 पंचे 10, 12 दूनी 24, तो यहीं पर 5/12 आंसर आ जाएगा। तो इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, इसका आंसर 5/12 होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 118 है, एक भिन्न को 7/3 से जोड़ने पर 4 प्राप्त होता है तो उक्त भिन्न कौन सी है। यहाँ पर देखिएगा एक भिन्न को 7/3 से जोड़ना है तो 7/3 में हम यक्स जोड़ लेते हैं, वो भिन्न यक्स है बराबर 4 प्राप्त होता है। तो यहाँ पर देखिए यक्स की वैल्यू फाइंड करना है तो यक्स बराबर यहाँ पर यक्स इसी साइड रहेगा, 4 माइनस 7/3 हो जाएगा, जब पक्षांतर करेंगे तो ये माइनस 7/3 होगा। अब यहाँ तिरिया गुणा करेंगे तो 4 3 12 बटे यहाँ 1 है तो 1 7 7 और नीचे आपस में गुणा कर लेंगे तो यक्स बराबर हो जाएगा देखिए 12 माइनस 7 और बटे हो जाएगा 3 1 3।
अब यहाँ पर आंसर आएगा 7, 12 में 7 घटाएंगे तो 5, 5/3 इसका आंसर होगा। इसी को लिख सकते हैं 3 एकम 3, 1 सही 2/3 इसको लिखा जा सकता है, जो कि ऑप्शन नंबर फर्स्ट में लिखा हुआ है, क्योंकि 3 एकम 3, 3 2 5, 5/3 को लिख सकते हैं 1 सही 2/3। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 119 है, दो भिन्नों के बीच का अंतर 5/6 है, यदि इनमें से छोटी भिन्न 3/4 है तो दूसरी भिन्न अर्थात बड़ी भिन्न कौन सी है। तो बड़ी भिन्न मान लेते हैं कि यक्स है, तो यहाँ पर बड़ी भिन्न यक्स है और माइनस छोटी भिन्न दिया देखिए 3/4, तो माइनस 3/4 और ये बराबर है 5/6 के, तो दो भिन्नों का अंतर 5/6 था। अब इसको देखिए माइनस 3/4 को पक्षांतर करेंगे तो यक्स की वैल्यू फाइंड हो जाएगी 5/6 ज्यों का त्यों लिखेंगे जो इस पक्ष में लिखा है, ये माइनस 3/4 इधर आएगा तो प्लस 3/4 हो जाएगा। अब इसको सॉल्व करना है तो देखिए यक्स बराबर यहाँ पर फाइंड हो जाएगा यक्स बराबर देखिए 4 पंचे 20, तिरिया गुणा ही कर लेते हैं, प्लस यहाँ पर 6 त्रिक 18 और बटे हो जाएगा 6 चौको 24, आपस में गुणा करेंगे तो बटे 24, तो यक्स बराबर होगा 20 18 38 हो जाता है, जोड़ेंगे और बटे हो जाएगा 24। अब इसको कैंसिल आउट कर लेंगे, 38/24 है तो यहाँ पर देखिए 2 से कैंसिल आउट करते हैं तो 19 दूनी 38, यहाँ 12 दूनी 24, तो इसका आंसर हो जाएगा यक्स बराबर 19/12, ये इसका आंसर आएगा 19/12, तो इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, 19/12 होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 120 है, 5/3 प्लस 3/5 का मान कितना होगा। तो यहाँ पर देखिए जोड़ लेंगे दोनों को, 5/3 और प्लस 3/5। अब जब दोनों भिन्नों को जोड़ेंगे तो 5 पचम 25 और प्लस यहाँ 3 गुणे 3 करेंगे 3 त्रिका 9 और बटे हो जाएगा 3 पचे 15, तो यहाँ 25 और 9 जोड़ेंगे तो हो जाएगा 34, 34 बटे है 15। अब इसको लिखा जा सकता है दो बार जाएगा भाग देंगे तो 15 दूनी 30, 2 सही 4/15 भी लिख सकते हैं। 34/15 को मिश्र भिन्न में कन्वर्ट करेंगे मिक्स्ड फ्रैक्शन में, तो इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, 121 नंबर क्वेश्चन देखिए, 25/12 और 15/8 का अंतर क्या होगा। यहाँ पर देखिए दो भिन्न दी हुई है, 25/12 और माइनस 15/8, अंतर निकालना इसलिए माइनस करेंगे। अब यहाँ पर देखिए दोनों के हर का एलसीएम लेंगे 12 और 8 का, तो 12 8 का एलसीएम 24 के बराबर होगा, तो 24 को बनाना है 12 को, तो 12 दूनी 24, ऊपर भी 2 का गुणा, इसको 24 बनाना 8 को, तो 8 त्रिक 24, ऊपर भी 3 का गुणा। अब यहाँ पर देखिए वैल्यू चेंज हो जाएगी, 25 दूनी 50 और माइनस यहाँ 15 तिया 45 और बटे हो जाएगा 24। तो इस तरह इसको सॉल्व करेंगे। आगे देखिए 50 में 45 घटाएंगे तो 5 और नीचे हो जाएगा 24, 5/24 इसका आंसर होगा, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 122 है, 5/12 को किस संख्या से गुणा किया जाए कि प्रतिफल अर्थात परिणाम 25/3 प्राप्त हो। तो यहाँ पर देखिए 5/12 को यक्स से गुणा करेंगे, 5/12 इंटू यक्स बराबर ये परिणाम 25/3 प्राप्त होगा। अब इसको कैंसिल आउट कर लेते हैं, 5 एकम 5, 5 पचम 25, ऊपर ऊपर कैंसिल आउट होगा, नीचे 3 एकम 3, 3 चौक 12, तो 4 का गुणा देखिए नीचे वाली राशि ऊपर जाएगी यहाँ पर उस पक्ष में, तो 5 से गुणा होगा तो यक्स बराबर 4 पंचे 20, आंसर इसका 20 होगा। ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट है। इस 4 का गुणा 5 से कर देंगे, बराबर के उस पक्ष में जाएगी, नीचे वाली राशि ऊपर जाएगी तो गुणा हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, 123 नंबर क्वेश्चन है, जब किसी धनात्मक भिन्न के वर्गमूल में 1 जोड़ा जाता है तो उत्तर 3 सही 1/4 प्राप्त होता है, मूल भिन्न क्या होगी। देखिए धनात्मक भिन्न कोई है, इसका वर्गमूल x मान लेते हैं, कोई धनात्मक भिन्न x है जिसका वर्गमूल यहाँ पर निकालेंगे तो अंडर रूट x होगा, उसमें जब 1 जोड़ते हैं तो उत्तर प्राप्त होता है 3 सही 1/4, तो 3 चौक 12, 12 1 13/4, इसको लिख लेंगे 13/4। अब इसको सॉल्व करेंगे, रूट यक्स तो इसी पक्ष में रहेगा, 1 को पक्षांतर करेंगे तो 13/4 और माइनस 1 हो जाएगा। अब इसको जब सॉल्व करेंगे तो रूट यक्स बराबर 4 एकम 4 और 13 एकम 13 बटे 1 कर लेंगे तो 13 में 4 घटाएंगे तो 9, 9 4 13 होता है, बटे 4 एकम 4, तो इसको सॉल्व करने पर 9/4 प्राप्त होगा। अब ये यक्स निकालना, यक्स की वैल्यू, तो रूट को पक्षांतर करेंगे तो ये वर्ग हो जाएगा 9/4 का होल स्क्वायर, तो 9 का वर्ग और 4 का वर्ग, 9 का वर्ग 81 होता है, 4 का वर्ग 16। अब इसी को लिखा जा सकता है 16 पंचे 80, 5 बार जाएगा, 5 सही 1/16 लिख सकते हैं, ये इसका आंसर होगा। तो ये ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट है, मूल भिन्न 5 सही 1/16 होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, 124 नंबर क्वेश्चन है, 11/12 और 7/8 के बीच अंतर क्या है। तो यहाँ पर लिख लेते हैं पहले 11/12 और 7/8, इनके बीच अंतर फाइंड करना है। तो यहाँ पर देखिए 12 और 8 का एलसीएम 24 होता है, तो इसको देखिए 24 बनाना 12 को, तो 2 का गुणा कर लेंगे ऊपर और 2 का गुणा नीचे दोनों में। यहाँ पर 8 को 24 बनाना तो 3 का गुणा करना होगा, तो ऊपर भी 3 का गुणा करेंगे। अब यहाँ पर देखिए नीचे तो 24 आ जाएगा एलसीएम, क्योंकि 12 दूनी 24, 8 त्रिक 24, हर समान है तो नीचे 24 लिख लेंगे, ऊपर 11 दूनी 22 और माइनस 7 त्रिक 21, तो 22 में जब 21 घटाएंगे तो 1 बचेगी वैल्यू, तो 1/24 इसका आंसर हो जाएगा। इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 125 है, वह भिन्न संख्या क्या है जिसे 3/4 से घटाने पर उत्तर 2/5 आता है। देखिए 3/4 से घटाना है किसी भिन्न को, तो यहाँ पर यक्स को घटा लेते हैं, भिन्न यक्स मान लेते हैं, बराबर उत्तर 2/5 आता है। अब इसको सॉल्व करेंगे, यक्स को उस पक्ष में ले जाएंगे तो प्लस यक्स हो जाएगा और 2/5 को इधर ले आएंगे तो माइनस 2/5 हो जाएगा, तो मतलब 3/4 और माइनस 2/5 बराबर हो जाएगा यक्स। इसी को सॉल्व करेंगे तो 5 3 15, तिर्यक गुणा करेंगे और 4 दूनी 8 और नीचे 4 पंचे 20, तो 15 माइनस 8 बटे हो जाएगा 20 बराबर ये यक्स हो गया। 15 में जब 8 घटाएंगे तो 7 होगी वैल्यू, तो 7/20 यहाँ लिखेंगे और बराबर ये हो जाएगा यक्स के, तो यही इसका आंसर होगा, 7/20 भिन्न होगी, इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 126 है, 5/4 प्राप्त करने के लिए 3/5 में क्या जोड़ा जाए। तो यहाँ पर देखिए 3/5 में यक्स जोड़ लेंगे, 3/5 में कोई भिन्न यक्स जोड़ लें तो प्राप्त हो जाता है 5/4। यहाँ पर 5/4 प्राप्त करना है। अब यहाँ पर यक्स की वैल्यू फाइंड करना है तो 3/5 पक्षांतर करेंगे तो -3/5 होगा। तो देखिए 5/4 माइनस 3/5। अब इसको सॉल्व कर लेंगे। यहाँ पर देखिएगा यक्स बराबर 5 पचम 25, यहाँ पर 25 लिखेंगे, बीच में माइनस का सिंबल है तो माइनस आएगा, 4 3 12, यहाँ पर 12 लिखेंगे, बटे हो जाएगा 4 पंचे 20, आपस में गुणा कर लेंगे तो यक्स बराबर हो जाएगा 25 में जब 12 घटाएंगे तो वैल्यू 13 होगी, 13/20 इसका आंसर होगा। तो यही भिन्न होगी, ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 127 है, 1/5 में से एक भिन्न को घटाने पर 11/12 प्राप्त होता है तो भिन्न कितनी है। देखिए 1/5 में से एक भिन्न को घटाना है तो यहाँ पर 1/5 माइनस यक्स कर लेंगे, बराबर ये 11/12 प्राप्त होता है। तो यहाँ सॉरी 1/12, यहाँ पर लिखेंगे 1/12। अब माइनस एक्स है तो इसको पक्षांतर कर लेंगे, उस पक्ष में ले जाएंगे तो प्लस एक्स हो जाएगा, और 1/12 को इधर ले आएंगे तो माइनस 1/12, तो 1/5 माइनस 1/12 और ये बराबर हो जाएगा यक्स। पक्षांतर करने पर देखिए 12 एकम 12, 5 एकम 5, तो 12 माइनस 5 और बटे 12 पंचे 60, यहाँ 60 हो जाएगा। अब बराबर ये यक्स है तो देखिए 12 में जब 5 घटाएंगे तो 7 बचेगा, तो यहीं पर यक्स बराबर हो जाएगा 7/60, ये इसका आंसर होगा 7/60। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 128 है, निम्नलिखित भिन्न में से किसमें 5/16 जोड़ने पर 1 प्राप्त होगा। यहाँ पर मान लेते हैं कि वो भिन्न यक्स है, यक्स में 5/16 जोड़ें तो यहाँ पर 1 प्राप्त होता है। अब देखिए यहाँ पर 5/16 को पक्षांतर कर लेंगे तो यक्स बराबर 1 माइनस 5/16। अब इसको देखिए सॉल्व करेंगे तो यक्स बराबर हो जाएगा 16 एकम 16, 16 में 5 घटाएंगे तो 11 और बटे हो जाएगा यहाँ पर देखिए तिरिया गुणा करने पर यहाँ भी आपस में गुणा करेंगे तो 16 एकम 16 ही होगा। आपस में तिरिया गुणा करना है, नीचे भी तिरिया गुणा और घटाना है तो 11/16 प्राप्त होगा। तो यही इसका आंसर होगा 11/16। यहाँ ऑप्शन में देखिए 11/16 नहीं है तो इसलिए इसका आप पुनः समरूप भिन्न लिख सकते हैं, मतलब 11 दूनी 22, 2 का गुणा आंसर करेंगे तो 11 दूनी 22 और 16 दूनी 32, 22/32 भी हो सकता है ऑप्शन में, 11/16 या फिर 22/32। देखिए ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है 22/32। इसको सिंप्लीफाई करने पर 11/16 ही आएगा, 2 से कैंसिल आउट करेंगे, 2 1 कम 2, 2 1 कम 2, यहाँ 16 दूनी 32, तो 11/16 के समरूप भिन्न है तो इसकी समरूप भिन्न भी ऑप्शन में लिख सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 129 है, वह कौन सी भिन्न है जिसे जब 1/2 से घटाया जाता है तो इसका मान 2/3 प्राप्त होता है। तो यहाँ पर देखिएगा 1/2 से घटाने वाली भिन्न यक्स मान लेते हैं, सॉरी 1/2 माइनस यहाँ पर यक्स होगा, 1/2 से यक्स को घटाएंगे तो ये भिन्न 2/3 प्राप्त होता है। अब माइनस एक्स को जब उधर ले जाएंगे पक्षांतर करेंगे तो प्लस एक्स होगा, 2/3 को इधर ले आएंगे तो माइनस 2/3, तो मतलब 1/2 माइनस 2/3 और बराबर ये एक्स हो जाएगा। अब इसको सॉल्व करेंगे तो देखिए 3 एकम 3 और 2 दूनी 4, तो यहाँ पर आ जाएगी वैल्यू 3 एकम 3 माइनस 2 दूनी 4 और बटे हो जाएगा 2 तिहाई 6 और ये बराबर यक्स। 3 में जब 4 घटाएंगे तो माइनस 1/6 होगा, तो यही यक्स की वैल्यू होगी माइनस 1/6, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है, माइनस 1/6 होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 130 है, 3/2 प्राप्त करने के लिए 2/3 में से कितने जोड़ने, कौन सी भिन्न जोड़ी जाए, कितना जोड़ने की आवश्यकता है। देखिए 2/3 में यक्स जोड़ेंगे, यहाँ पर यक्स ही जोड़ते और घटाते हैं तो ये प्राप्त हो जाता है 3/2, यहाँ पर लिखेंगे 3/2। अब इसको सॉल्व कर लेंगे तो 2/3 को पक्षांतर कर लेते हैं, तो देखिए यक्स बराबर 3/2 और प्लस 2/3 जाएगा उस पक्ष में तो माइनस 2/3 हो जाएगा। अब देखिए यक्स की वैल्यू यहाँ पर प्राप्त हो जाएगी, तिरिया गुणा करेंगे 3 त्रिका 9, 2 दूनी 4, तो 9 माइनस 4 बटे हो जाएगा 2 तिहाई 6, आपस में गुणा करेंगे तो 6, 9 में जब 4 घटाएंगे तो यहाँ पर 5, 5/6 इसका आंसर होगा। इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 131 है, किसी भिन्न को जब 1/3 में से घटाया जाता है तो 1/12 शेष बचता है, तो भिन्न बताएं। यहाँ पर देखिएगा वो भिन्न यक्स मान लेंगे क्योंकि 1/3 में से घटाना तो 1/3 माइनस यक्स और ये बराबर प्राप्त होता है 1/12। अब माइनस एक्स को जब पक्षांतर करेंगे उस पक्ष में ले जाएंगे तो प्लस एक्स हो जाएगा, बराबर मतलब यहाँ प्लस एक्स, और 1/12 को इधर ले आएंगे तो माइनस 1/12, तो मतलब 1/3 माइनस 1/12। अब इसको जब सॉल्व करेंगे तो देखिए इसको 12 के इक्वल कर लेते हैं, 3 और 12 का एलसीएम 12 होता है, तो 3 चौक 12, ऊपर नीचे 4 का गुणा करेंगे तो देखिए नीचे तो 12 आ जाएगा एलसीएम, क्योंकि यहाँ पर हर समान हो गया, हर समान करने पर 3 4 एकम 4, 4 में 1 घटाएंगे तो यहाँ पर बचेगी 3 और बराबर ये एक्स है, तो कैंसिल आउट करेंगे 3 एकम 3, 3 चौक 12, तो यहीं पर एक्स की वैल्यू 1/4 आ जाएगी, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, Type-7 का लास्ट क्वेश्चन देखिएगा, नीचे दी गई भिन्नों में से किसमें 5/8 जोड़ने पर 1 प्राप्त हो जाता है या 1 बन जाता है। तो यहाँ पर देखिए 5/8 में यक्स जोड़ लेते हैं, अभी वो भिन्न पता नहीं है, बराबर हो जाएगा 1। अब 5/8 को पक्षांतर कर लेंगे तो यक्स बराबर हो जाएगा 1 माइनस 5/8। अब यहाँ पर देखिए 1/1 कर लेंगे, तिरिया गुणा करेंगे तो 8 एकम 8 और यहाँ 5 एकम 5, नीचे भी 8 एकम 8 होगा, तो मतलब यक्स बराबर वैल्यू आ जाएगी। देखिए 8 का 1 से गुणा करने पर 8 माइनस 1 का 5 से गुणा करने पर 5 और नीचे 8 एकम 8, तो जब 8 में 5 घटाएंगे तो वैल्यू आएगी 3, 3/8।
अब ये 3/8 है जो कि ऑप्शन में दिया नहीं है, तो इसलिए इसका समरूप भिन्न भी दे सकता है, समतुल्य भिन्न। तो देखिए इसका 2 का गुणा ऊपर नीचे दोनों में करेंगे तो 3 दूनी 6, 8 दूनी 16, इसको लिख सकता है 6/16 के इक्वल। तो 6/16 ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है। कभी कभी ऑप्शन इसी तरह दे देता है, ऑप्शन को समरूप भिन्न या समतुल्य भिन्न इसकी दे देता है, तो आप कन्वर्ट कर लेंगे, या फिर 3/8 कैंसिल आउट करने पर जिसमें आएगा वही इसका आंसर होगा। जैसे 6/16 को आप यदि यहाँ पर सिंप्लीफाई करेंगे तो 3/8 प्राप्त हो जाएगा। यहाँ पर देखिएगा 2 से कैंसिल आउट करेंगे, 2 3 6, 2 8 16, ये देखिए 3/8 यहाँ पर प्राप्त हो गया। तो इस तरह आपको सिंप्लीफाई कर लेना है ऑप्शन को। और नेक्स्ट टाइप आपको नेक्स्ट वीडियो में मिल जाएगा। और सभी आपको चैप्टर टॉपिक वाइज और टाइप ऑल टाइप के सभी टॉपिक आपको चैनल के प्लेलिस्ट पर मिल जाएंगे। प्लेलिस्ट बना हुआ है तो वहाँ से आप वीडियो फाइंड कर लीजिएगा।